को यंद्ध यह हमारा एक थ्रीफेस का पैनल इसके हम कनेक्षon करके दिखाएएंगे कि हम बसदासा होंगे श्टर्रेखक कि सहांसा कर पाएंगे आप मेन लायन आ रहे है हमें वहां सामने से साह की कि अगे और हमें यहां पर हम प्तिशंय का या कचम्या सब तो यह हमारी जो이젃 केवल मैं केवल यह है जो कि हमारी चेञ्जवर साई ही वहां पर भी एक बजवाल लगे बड़ी बजवाल उन्हीने यहां पर कम मोटर चलेंगे, वहां पर काफी सारी मसीने लगेंगे, वहां पर बढ़ी है, उसकी भी एक वीडियो बना रखी है, तो फिलाल, इसके हम कनेक्शन करेंगे, और इसके जो हमने शोट लीड है, जो बस वायर से हमारे स्टार्टर तक जाएंगे, यह थीन बना रखी यहां पर डालेंगे, तो सबसे पहला हम यह वाला पॉइंट खोलेंगे, यहां पर हमारी इंपुट लगेगी, ठीक है, तो उपर रेड है, बड़ा वाला इसलिए लगा रहे है, क्योंकि अगर छोटा हो गया, तो फिर दिक्कत हो जाएगी, तो पहले हमारा बड़ा सेट आ करेंगे, और उसका जो मुह है, इस साइट को नेट टाइट करेंगे, और साइट रखेंगे, यह रखा हमने वासर रखा, और यह नेट लगा करके टाइट कर दिया, यहां पर लोजिंग बिल्कुल भी नहीं रखने चाहिए, तो अच्छे से टाइट करेंगे, यह हमारा आर फेस लग चुका है, उसके बाद यहां पर आर वाई बी, कलर तो देखो, नया है यह श्टाडर, और कलर कैसे रखेंगे उटे सीरे, यहां ग्रीन लगा दिया है, यहां पर पीला होता है, यहां पर नीला होता, लाल हमें यहां और हमारी जो केबल है, इसमें भ लगा है, यह तो ठीक है दोनों, कोई दिक करते हैं, अब क्या करते हैं, जब है तो यह, तो इसको हम सेट करेंगे, और इसको देख लेंगे हिसाब से, कट कर दिया हमने, वाई फेस, हमारे हिसाब से वैसे तो कलर तो ग्रीन है, लेकिर फेस हमने वाई लगाया है, यह दो हम आरवाई टाइट कर दिये हैं तीसरा हमारा यह रहा है तो यह हमारे तीन फेस लग चुके हैं अब बचा क्या है नियूटल यहां पर वासल लगाया टाइट कर देंगे इसमें जब भी काम करेंगे लाइन और नहीं होनी चाहिए यहां पर थ्री फेश का है थारी सप्लाई अगर ओन होगी लाइन तो तो फिर दिक्कत हो जाएगी यह हमने सका अब हम इस सप्लाई को यहां से डिस्टिबिट करेंगे य पहली केवल यह रही है केवल जो हमारी यह फोर और के जो की है दस एमेम की कि अ कि अ